जिन किसान भाइयों के पास में हमारी तरह ढाई या ढाई एकड़ से कम जमीन है, तो वे अक्सर ठंड के सीजन में इस असमंजस में रहते हैं कि फूल गोभी की फसल लगाई जाए या पत्ता गोभी की फसल लगाई जाए, कौन सी फसल उन्हें लाखों की कमाई करके देगी। इस सवाल का जवाब आज हम इस वीडियो में निकालेंगे। हम इस वीडियो में फूल गोभी और पत्ता गोभी इन दोनों फसलों की आपस में तुलना करेंगे और जानेंगे कि कम जमीन वाले किसान भाइयों के लिए कौन सी फसल सबसे सही रहेगी। हम इन दोनों फसलों की आपस में तुलना तीन पॉइंट के आधार पर करेंगे। पहला, इन दोनों फसलों की समानताएं। दूसरा, इन दोनों फसलों की असमानताएं, यानी कि इस पॉइंट में हम जानेंगे कि एक एकड़ में अगर हम ये दोनों फसलें लगाते तो पत्ता गोभी की फसल से कितनी कमाई होगी और फूल गोभी की फसल से कितनी कमाई होगी। और हम तीसरे पॉइंट में जानेंगे इन दोनों फसलों की आपस में रिस्क के बारे में। तो इन तीन पॉइंट के आधार पर हम इस वीडियो में फूल गोभी और पत्ता गोभी इन दोनों की खेती की आपस में तुलना करेंगे। तो पहले पॉइंट पर आने से पहले आप सभी किसान भाई इस वीडियो को लाइक जरूर करें। अगला वीडियो आप किन दो फसलों की तुलना पर देखना चाहते हैं हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखिए, फूल गोभी और पत्ता गोभी इन दोनों फसलों की खेती बारिश और ठंड के सीजन में होती है। बारिश के सीजन में जून, जुलाई, अगस्त इन तीन महीनों में आप फूल गोभी और पत्ता गोभी की नर्सरी तैयार कर सकते हैं और ठंड के सीजन के लिए सितंबर से दिसंबर के महीने तक आप फूल गोभी और पत्ता गोभी की नर्सरी तैयार कर सकते हैं। एक एकड़ में बीज की मात्रा भी दोनों ही फसलों में 200 ग्राम लगती है और इन दोनों ही फसलों की नर्सरी 30 दिन में खेत में ट्रांसप्लांटिंग के लिए तैयार हो जाती है। अब जब आप खेत में ट्रांसप्लांट करते हैं तो फूल गोभी के दो पौधों के बीच की दूरी हम ठंड के सीजन में सवा फीट रखते और लाइन से लाइन के बीच की दूरी डेढ़ फीट रखते, तो एक एकड़ में बीस हजार से बाईस हजार पौधे लगते हैं। पत्ता गोभी में हम दो पौधों के बीच की दूरी सवा फीट रखते और लाइन से लाइन के बीच की दूरी भी सवा फीट ही रखते। इस तरह से एक एकड़ पच्चीस हजार से अट्ठाईस हजार पौधे लगते। तो ये समानताएं थी। अब एक एकड़ में जो हमने पौधे लगाए इससे कितना उत्पादन मिले और कितनी कमाई होगी वह जानने के लिए हम दूसरे पॉइंट पर आ जाते हैं। हम पहले फूल गोभी और पत्ता गोभी इन दोनों फसलों से मिलने वाला उत्पादन निकालते हैं कि एक एकड़ से हमें कितना उत्पादन मिलता है। हमने एक एकड़ में फूल गोभी के बीस हजार से बाईस हजार पौधे लगाए थे। अब कुछ पौधे हमारे मर जाते और हमें सिर्फ बीस हजार पौधों से ही उत्पादन मिलता है। ठंड के सीजन में फूल गोभी के एक फूल का वजन लगभग लगभग 500 ग्राम से 800 ग्राम चला जाता है। हम केवल 500 ग्राम लेते हैं। अब हमें क्या करना है, 20,000 पौधों में 500 का गुणा किया और फिर उसमें हमने 1000 का भाग दिया तो फिर हमारा किलो में कितना उत्पादन हुआ वह आया। फिर हमने उसमें 100 का भाग दिया तो हमारा क्विंटल में उत्पादन आ गया, जो कि आया है 100 क्विंटल। यानी कि एक एकड़ में फूल गोभी की फसल से हमें कितना उत्पादन मिलेगा, 100 क्विंटल। अब पत्ता गोभी से मिलने वाले उत्पादन को निकालते तो एक एकड़ में पत्ता गोभी के कुल 25,000 से 28,000 पौधे लगे थे। अब हमें सिर्फ 25,000 पौधों से उत्पादन मिलता है और पत्ता गोभी के जो एक फूल का वजन है वह 800 ग्राम से 1.5 किलो तक चला जाता है। हम सिर्फ 800 ग्राम ही लेते हैं। तो हमें क्या करना है, 25,000 में 800 का गुणा करना है, फिर उसमें 1000 का भाग देना है और फिर उसमें 100 का भाग देना है। तो हमें जो उत्पादन मिलेगा वह आएगा 200 क्विंटल। अब देखिए यहाँ पर आप सीधी सीधी तुलना कर सकते हैं। एक एकड़ में लगाई गई फूल गोभी की फसल से उत्पादन मिलेगा 100 क्विंटल और पत्ता गोभी की फसल से उत्पादन मिलेगा 200 क्विंटल। अब कमाई के बारे में बात कर ले तो अगर मैं आज की बात करूं तो हमारे एरिया में अभी फूल गोभी का मंडी थोक भाव 40 रुपए किलो है और पत्ता गोभी का मंडी थोक भाव 20 रुपए किलो है। तो एक एकड़ में इन दोनों ही फसलों से हमें 4 लाख तक की कमाई हो रही। पर आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूं कि फूल गोभी और पत्ता गोभी का इतना अच्छा मंडी थोक भाव हर समय पर नहीं मिलता है। हम फूल गोभी का एवरेज मंडी थोक भाव 15 रुपए लेते हैं और पत्ता गोभी का एवरेज मंडी थोक भाव 7 रुपए लेते हैं। तो फूल गोभी की फसल से हमारी जो कमाई होगी वह होगी 1,50,000 रुपए और पत्ता गोभी की फसल से जो हमारी कमाई होगी वह भी होगी 1,40,000 रुपए। सिर्फ 10,000 का ही अंतर है। लागत इन दोनों फसलों में समान आती है 45,000 के आसपास तक। तो आपको एक एकड़ में फूल गोभी की फसल से 1,05,000 रुपए तक का प्रॉफिट मिलेगा और पत्ता गोभी की फसल से केवल और केवल 10,000 का ही अंतर है। पर ऐसा नहीं है, इसमें से एक फसल रिस्की है। कौन सी फसल रिस्की है वह जानने के लिए हम तीसरे पॉइंट पर आते हैं। देखिए, ठंड के सीजन में तो आप फूल गोभी और पत्ता गोभी इन दोनों ही फसलों की खेती बड़ी आसानी से कर लेंगे। 1 से 2 बार फर्टिलाइजर शेड्यूल है और 2 से 3 बार स्प्रे करना है और इन दोनों फसलों की खेती हो जाती है। पर बारिश के सीजन में फूल गोभी की फसल ज्यादा खराब होती है पत्ता गोभी की फसल की तुलना में, क्योंकि पत्ता गोभी की फसल उमस को सहन कर सकती है और अत्यधिक बारिश को भी सहन कर सकती है। इसलिए पत्ता गोभी की फसल कम खराब होती है, फूल गोभी की फसल बारिश में ज्यादा खराब होती है। हमारी खुद की भी जो फूल गोभी की फसल थी बारिश वाली वह खराब हुई थी, लेकिन पत्ता गोभी की नहीं हुई। तो आपको क्या करना है वह मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि आपका 2.5 एकड़ का खेत है, अब बारिश के सीजन में अब आपको सिर्फ फूल गोभी और पत्ता गोभी की ही बुआई करना है, तो बारिश के सीजन में आप अपने ढाई एकड़ के खेत में से डेढ़ एकड़ में पत्ता गोभी की फसल लगाएं और एक एकड़ में फूल गोभी की फसल लगाएं। जैसे ही ठंड का सीजन आए तो ठंड के सीजन में इसका जस्ट उल्टा करना है, डेढ़ एकड़ में फूल गोभी की फसल लगाना है और एक एकड़ में पत्ता गोभी की फसल लगाना है। इस तरह से आपका रिस्क भी कम होगा और इन दोनों फसलों से कमाई भी अच्छी होगी। इन दोनों ही फसलों का जो मंडी थोक भाव है वह कह नहीं सकते कि किसका ज्यादा रहेगा किसका कम रहेगा, पर ज्यादातर फूल गोभी का मंडी थोक भाव ज्यादा होता है पत्ता गोभी की तुलना में, पर पत्ता गोभी की फसल से हमें उत्पादन भी ज्यादा मिलता है फूल गोभी की फसल की तुलना में। इसलिए आप इन दोनों ही फसलों की खेती कर सकते हैं, या फिर मैंने जो आपको ढाई एकड़ का मॉडल समझा है उसके हिसाब से भी खेती करते, रिस्क भी कम होगी, दोनों ही फसलों से उत्पादन मिलेगा और अगर आपको किसी एक फसल का भी अत्यधिक भाव मिल गया तो आपकी कमाई भी अच्छी होगी। इसलिए हमारी रिस्क कम करते हुए आप दोनों ही फसलें लगाएं। इस वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगला वीडियो आप किन दो फसलों की तुलना का देखना चाहते हैं हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद किसान भाइयों। जय जवान जय किसान।